आल्राइट, चेक इट आउट गाईज, स्वागत है आपका स्टोन टैग में, आज अम बात करेंगे शाओमी 11T Pro 5G के बारे में, जानेंगे इसके फुल फीचर एंड स्पेसिफिकेशन और क्या है इस मोबाईल में कुछ खास सबसे पहले बात करते हैं, स्वाइल के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें 6.67 इंचिस की AMOLED डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी, एस्पेक्ट रेशियो 20.9 होगा और इसकी इंडेंसिटी 395 PPI होगी अगर बात करें इस मोबाईल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो इस मोबाईल में गोरिला ग्लास विक्टर्स की स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाएगी अब चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के operating system, chipset और GPU के बारे में इस mobile में Android 11 का operating system आपको देखने को मिलेगा chipset, snapdragon, 888, 5G होगा और अगर बात करें इस mobile के GPU के तो इस mobile में Adreno 660 GPU आपको देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं इस mobile के main camera की जिसमें 108, 8 और 5 megapixel का एक triple camera आपको देखने को मिलेगा camera feature में इस mobile में HDR का feature भी होगा अगर बात करें main camera की video quality की तो आप इस mobile से 8K, 4K और 1080p में nice quality की photos और video shoot कर सकते हैं अगर बात करें selfie camera की तो इस mobile में 16 megapixel का एक front camera आपको देखने को मिलेगा और front camera की video quality 1080p होगी अब चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की memory के बारे में सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में card slot नहीं होगा internal memory 128 GB और 256 GB के variant में होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो ये mobile आपको 8 GB और 12 GB के variant में देखने को मिल जाएगा अगर बात करें इस mobile के sound quality की तो इस mobile में एक nice quality का आपको stereo loudspeaker देखने को मिलेगा और 3.5 mm jack आपको इस mobile में नहीं मिलेगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor side mounted होगा अब बात करतें इस mobile की battery के बारे में जिसमें 5000 mAh के एक बड़ी LAPO battery आपको देखने को मिलेगी अगर charging की बात करें तो इस mobile में 120 Watt की fast charging भी होगी अगर बात करें इस mobile के कुछ common features की तो इस mobile में 2.0 TAPC USB port आपको देखने को मिलेगा infrared port और NFC का feature भी आपको इस mobile में मिल जाएगा आप चलते हैं इस mobile के सबसे important segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के color, price और release date की सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के color की तो ये mobile आपको gray, white और blue color में देखने को मिलेगा इंडिया में इस mobile का price 56,390 होगा अगर बात करें इस mobile के release date की तो ये mobile 18 November को release हो जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like, share जरूर करना और channel को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में